हेलो फ्रैंड्स आज मैं आपके साथ शेर करूंगी super creamy और super soft tasty kesar pista ice cream की recipe जैसे बाजार में मिलता है creamy और soft वैसे ही ice cream आप घर पे बना सकते हो जो घर पे बनाना बहुत ही आसान है बहुत ही कम चीजों से और कम खर्च में फटाफट बन जाता है अगर आपको मेरी रेसिपीस पसंद आती है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और पास में रहे बेल आइकोन को ज़रूर दबाए जिससे मेरी नई नई रेसिपीस के नोटिफिकेशन मिले तो आइए देखते ही खाने का मन हो जाए वैसा सूपर क्रीमी और सूपर सौफ्ट के सरफिस्ता आइस क्रीम बनाने की शुरूआत करते हैं आइस क्रीम बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा सा मिक्सिंग बोल लिया है उसमें डाल देंगे दो कप विपिंग क्रीम तो यह चिल्ड क्रीम है तो जब भी आप आइस क्रीम बनाने वाले हो उससे आदे घंटे पहले क्रीम को फ्रीजर में रख दे फिर यूस करे तो द्यान रखेगा क्रीम बिल्कुल भी जमना नहीं चाहिए पर चिल्डोना चाहिए अब यह क्रीम को विस्क करना है तो उसके लिए मैंने इस तरह का इलेक्ट्रिक विस्कर लिया है तो इससे विस्क कर लेंगे शुरू में लो से मीडियम स्पीड पे विस्क करना है तो करीब 5-7 मिनिट में ये विस्क हो जाएगा ये देखिए धीरे-धीरे क्रीम गाड़ा होने लगा है अभी और विस्क करना है और धीरे-धीरे मिडियम से हाई स्पीड पे विस्क करना है तो आप देख सकते हो क्रीम अच्छे से विस्क हो गया है और क्रीम पहले से डबल हो गया है और इस तरह से सौफ्ट पिक बन रही है तो इस तरह की कंसिस्टनसिया जाए तब तक विस्क करना है तो अभी ये क्रीम तैयार है अब स्पेचुला से चारों और से क्रीम को लेके बीच में कर देंगे अब इसमें डाल देंगे एक कप कंडेंस मिल्क तो आपने जितना क्रीम लिया है उससे आधा कंडेंस मिल्क लेना है तो मैंने यहाँ पे 2 cup cream लिया है तो उसके सामने एक cup condensed milk लिया है आज़ी टीस्पून पिस्ता essence डाल देंगे अगर आपके पास पिस्ता essence नहीं है तो आप इलाइची powder डाल सकते हो या और फिर वैनेला essence भी डाल सकते हो अब मैंने यहाँ पे 2 टेबल स्पून warm milk में डाल सकते हो, अब फिर से इन सब को अच्छे से विस्क करना है, तो अभी इस सब अच्छे से मिक्स हो जाए, उतना ही विस्क करना है, सिर्फ एक या दो मिनिट के लिए, तो इस आइसक्रीम में मैंने कोई भी फ्लोर या आटे का यूज नहीं किया है, इसलिए आप व्रत या उफास में भी खा सकते हो, इसी तरह से मैंने वैनिला आइसक्रीम और चॉकलेट आइसक्रीम की रिसीवी पहले इस चैनल पे दिखाई है, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, देखे इस तरह से मिक्स करते जाना है, तो देखे सब अच्छे से मिक्स हो च अब मैंने यहाँ पे एक प्लास्टिक का कंटेनर लिया है, इसमें आइसक्रीम के मिक्सर को ट्रांसफर कर देंगे, तो इसमें सारा मिक्सर नहीं आ पाएगा, इसलिए मैं आधा मिक्सर दूसरे कंटेनर में डाल दूँगी, हलका असा टैप कर देंगे, अब इसको ढख दे डखकन खोल के देख लेते हैं, फिर से स्पैचुला से अच्छे से मिक्स कर देंगे, अभी आइस क्रीम सेमी सॉलिड है, और ये प्रोसेस इस समय करने से इसमें थोड़े बहुत भी आइस क्रिस्टल होके, तो वो तूप जाएंगे और आइस क्रीम बहुत ही स्मूध और क्री इसको डख देंगे, और फ्रीजर में 8-10 घंटे के लिए या तो फिर ओवरनाइट सेट होने के लिए रखेंगे, 8-10 घंटे के बाद आइस क्रीम को देख लेते हैं, ये देखिए, आप देख सकते हो आइस क्रीम अच्छे से सेट हो गया है, और बिल्कुल भी आइस क्रीस् और कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, और ऐसी नई नई और यूनिक रेसिपी देखने के लिए मेरी ये चनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, अग तक के लिए बाइ, थैंक यू फर वाचिंग